Punjab के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने गन्ने की कीमत तीन सौ साठ रुपये से बढ़ाकर तीन सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल करने की घोषणा की है। उन्होंने सोमवार को अपने राज्य विधानसभा के संक्षिप्त सत्र के समापन के दिन गन्ने के राज्य परामर्श मूल्य यानी एसएपी में बढ़ोतरी करने की घोषणा की। तत्कालीन कांग्रेस सरकार ने अगस्त 2021 में गन्ने के एसएपी में पचास रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की थी। इसके बाद गन्ने की कीमत तीन सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल हो गई थी। मान ने कहा है कि किसानों को गन्ने के एसएपी के तहत पिछले साल की तुलना में बीस रुपये प्रति क्विंटल अतिरिक्त मिलेगा। इस निर्णय से राज्य सरकार किसानों को लाभ पहुँचाने के लिए सालाना 200 करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च करेगी। वहीं मान ने यह भी कहा कि राज्य के किसान फसल विविधीकरण के तहत गन्ने की फसल को बड़ी बेसब्री से अपनाना चाहते हैं, लेकिन पर्याप्त कीमत न मिलने और फसल का समय पर भुगतान न होने के कारण वे हिचकिचाहट दिखाते रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पंजाब में अभी महज सवा लाख हेक्टेयर जमीन पर गन्ने की खेती होती है, जबकि चीनी मिलों की कुल पेराई क्षमता करीब ढाई लाख हेक्टेयर है। इसी के चलते गन्ने का एसपी बढ़ाने का फैसला किया गया है। मुख्यमंत्री ने भुगतान की वर्तमान स्थिति के बारे में सदन को सूचित करते हुए कहा है कि सहकारी चीनी मिलों ने पहले ही किसानों का पूरा बकाया चुका दिया है, लेकिन दो निजी चीनी मिलों ने अभी तक बकाये का भुगतान नहीं किया है। लेकिन अब सरकार ने ये कहा है कि किसानों को बीस रुपये प्रति क्विंटल अधिक मिलेगा। Bureau report, market times TV.